A update sponsored by Winnie Cafe, Rewa's first certified veg bakery and 100% eggless. Address below AU Bank near College Chauraha, Rewa.
Madhya Pradesh के छिंदवाड़ा में लूट का अनोखा मामला सामने आया। यहाँ चांद नगर में रहने वाले मनोज चौरसिया के यहाँ चार किन्नरों ने तांत्रिक पूजा के बहाने 12 लाख के जेवर पर हाथ साफ कर दिए। नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ उर्वशी। शिकायत के आधार पर पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला कायम कर जांच शुरू कर दी है। आपको बता दें कि डॉक्टर मनोज ने बताया कि 24 जुलाई को दिन में सुबह लगभग 11 बजे चार किन्नर उनके घर तांत्रिक पूजा कराने के लिए आए हुए थे। अपर्णा चौरसिया ने बताया कि एक किन्नर उनके घर में करीब पाँच साल से आता है और हम लोग उसे किन्नर समझकर कुछ पैसे दे दिया करते थे। वह अपने आप को मोहन नगर छिंदवाड़ा में रहने वाला बताता था। वहीं अन्य तीन किन्नरों के अपने साथ लेकर आया हुआ था। डॉक्टर मनोज ने बताया कि चार दिन पहले वो अकेला आया था, तब मेरी पत्नी से उसने पूछा कि आप परेशान दिख रहे हो, तो मेरी पत्नी ने बताया कि मेरे पति का स्वास्थ्य खराब रहता है, जिससे मेरी पत्नी उनकी बातों में आ गई और उसने कहा कि आपके घर में पूजा करवाना पड़ेगा, उसको लेकर मेरे गुरु को लाना पड़ेगा जो उज्जैन रहते हैं। इस प्रकार वह 24 जुलाई को सुबह 11 बजे चार किन्नर आए, जिसमें एक वह भी था। उसके साथ तीन अन्य किन्नरों में एक अपने आप को गुरु बता रहा था। उन्होंने पूजा के लिए चावल, पानी और अगरबत्ती लाओ कहा तो मैंने सामान ला कर दिया। फिर उन्होंने टीका लगाकर चरणामृत का पानी मुझे और मेरी पत्नी को पीने के लिए दिया, जिसे दोनों ने पिया। उसके बाद उन्होंने कहा आपके यहाँ पीली पूजा जेवरों की पूजा करवानी पड़ेगी। तो पानी पीने से हम लोग उनके वशीभूत हो गए और वह जैसा कहते गए हम वैसा ही करने लगे। और उन्होंने सारे जेवर बुलवाकर चावल के साथ रखकर लाल पोटली बनवाए, फिर पूजा किए। पूजा करके वहीं रख दिए और कहने लगे हम आधे घंटे में दूसरे जजमान के यहाँ से आते हैं, बाकी पूजा फिर करेंगे। आधे घंटे बाद आए तो फिर पूजा के और घर के अंदर आसपास घूम आए और उन्होंने कहा कि पीछे देखो, हमारी तरफ मत देखना। मनोज चौरसिया ने बताया कि थोड़ी देर बाद किन्नर दोबारा पूजा करने के लिए आए, उनके घर आए और पूजा कराने के बाद दो पोटली वहां पर रख दी। बाद में एक पोटली को नौ दिन तक खोलकर ना कहने की बात कहकर चले गए। जब उनके परिवार को शक हुआ तो उन्होंने पोटली खोलकर देखी तो उसमें सिर्फ चावल रखे हुए थे। मनोज ने बताया कि इस पोटली से करीब 12 लाख के जेवर गायब हुए हैं। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
A update sponsored by Winnie Cafe, Rewa's first certified veg bakery and 100% eggless. Address below AU Bank near College Chauraha, Rewa.